हरे कृष्णा। तो पंचकोश विकास श्रृंखला के इस सत्रहवें कड़ी में आपका स्वागत है। तो आज हम देखेंगे कि ये अलग-अलग संस्कार परिवार में जब होते हैं तो ये सारे क्या हैं। तो संस्कारों का प्रयोजन होता है अपने चेतना की शुद्धि। अगर हमें एक अच्छा, बलवान, स्वस्थ, फिर कलात्मक, संवेदनशील, विवेकी और कृतज्ञ बच्चा, एक अच्छा नागरिक अगर हमें चाहिए तो उसके लिए ये सारे संस्कारों का होना बहुत ज़रूरी है। अर्थात भक्ति रसामृत सिंधु में रूप गोस्वामी बताते हैं कि अगर चेतना की शुद्धि अगर करनी हो तो ये जो पांच विधियां हैं वो पर्याप्त है। और वो क्या है? नामस्मरण, फिर ग्रंथों का अभ्यास, भक्तों का संग तथा विग्रह पूजा और धामवास। तो इनसे हमारी चेतना की शुद्धि होती है। तो फिर यह जो संस्कार हैं अलग-अलग, तो इनकी क्या आवश्यकता है? तो ये सारे जो संस्कार हैं ये उसी कार्य को पूरक हैं और उनके लिए अनुकूल है, प्रतिकूल नहीं है। तो इसीलिए अगर हम इनको भी हमारे जीवन में ले लें तो फिर क्या होगा, हमारे शुद्धिकरण का जो कार्य है तो उसमें बढ़ोतरी होगी। ये सारे संस्कार जो है, जो गृहस्थ है वो अपने पत्नी और अपने बच्चों के ऊपर वो स्वयं करता है। इसका महत्व ये है कि हमारा, हमारी, हमारा शरीर, हमारा मन, हमारे इंद्रिय ये शुद्ध हो जाती है। तो इसीलिए ये हमें एक advantage, we get an advantage to, to develop in devotional service. तो इसलिए भक्ति को करने के लिए हमें ये संस्कार करना बहुत ज़रूरी है। तो आइए हम देखते हैं ये सोलह संस्कार क्या है। तो सबसे पहला संस्कार बच्चे के इवन धारण करने से पहले, यह जो पहला संस्कार है वो है गर्भाधान संस्कार। तो गर्भाधान संस्कार संग करने से पहले पति पत्नी वे दोनों इस गर्भाधान संस्कार को अपनाते हैं। वो भगवान के सामने वे प्रार्थना करते हैं कि हमें एक ऐसी संतान आप हमें दीजिए जिसकी हम सेवा करके उनको ऐसा एक काबिल व्यक्ति बनाए जो समाज की सेवा करेगा। उसके बाद दूसरा है पुंसावन संस्कार, जिसमें जो बच्चा जो धारण किया हुआ है उस उसका स्वास्थ्य, वो बलवान बने, वो ओजस्वी बने, हाँ, तो उसके लिए ये जो तीसरा महीना है उसमें ये संस्कार किया जाता है। फिर तीसरा है सीमंतोन्नयन। तो जब भी बच्चा आया है तो यह एक उत्सव की बात है, एक खुशी की बात है, आनंद की बात है। इसमें उस माता का बहुत ही आदर किया जाता है, सम्मान किया जाता है, उनको एक आनंद का एहसास दिया जाता है, उनको अच्छी तरह से विशेष भोजन कराया जाता है। तो इस प्रकार से उनको आशीर्वाद दिए जाते हैं। तो इस कार्यक्रम को, इस संस्कार को सीमंतोन्नयन संस्कार कहते हैं। फिर जो चौथा है वो है सोशंती होम। तो सोशंती होम यह मतलब इट्स फॉर सेफ डिलीवरी. जच्चा और बच्चा दोनों, माता और जो बच्चा है उन दोनों के रक्षण के लिए, मतलब डिलीवरी के कुछ ही दिन पहले इस संस्कार को किया जाता है। और उसके बाद आता है जातकर्म। तो जब बच्चे का जन्म हो जाता है उस वक्त जातकर्म की ये जो विधि है, ये संस्कार है, ये किया जाता है। फिर आता है निष्क्रमण संस्कार। तो फर्स्ट आउटिंग वो है दस दिन के बाद। दस दिन के बाद मतलब दस दिन तक वो अशुचौ, मतलब it is considered to be unclean time. So वो दस दिन के लिए सूतिका गृह में रहते हैं। उसके बाद दस दिन के बाद उनको बाहर निकाला जाता है। फिर तो उस वक्त भी वो ये जो संस्कार है वो उस वक्त किया जाता है। तो उसके बाद फिर भगवान की का दर्शन कराया जाता है, सूर्य का दर्शन कराया जाता है, फिर लोगों का दर्शन कराया जाता है। तो इस प्रकार से ये निष्क्रमण संस्कार कहते हैं इसको। फिर आता है नामकरण संस्कार। तो नामकरण संस्कार बारहवें दिन होता है, जब आ, सारे लोग आते हैं और एक उत्सव होता है, उस बच्चे को नाम दिया जाता है। फिर आता है पौष्टिक कर्म। तो ये जो पौष्टिक कर्म है ये उस बच्चे जिस जिस तिथि में और जिस पक्ष में वो उसका जन्म हुआ है, कृष्ण पक्ष शुक्ल पक्ष ऐसे दो पक्ष होते हैं, तो उसी हर महीने के उसी तिथि और उसी पक्ष में के दिन वो हर महीने इस पौष्टिक कर्म को किया जाता है। मतलब nourishment is given to the child, so that is called पुष्टि कर्म। तो बच्चा धष्ट पुष्ट बने इसके लिए ये हर महीने ये संस्कार किया जाता है। फिर उसके बाद आता है अन्नप्राशन संस्कार। तो अन्नप्राशन संस्कार यह चार महीने के पहले नहीं किया जाता और फिर एक वर्ष अगर हो बीत जाता है तो उसके बाद नहीं किया जाता। ये चार महीने से लेकर मतलब अगर लड़का है तो छठे महीने या आठवें महीने में होता है, और अगर लड़की हो तो वो पाँचवें महीने और या तो पाँचवें या तो सातवें महीने में उसका ये अन्नप्राशन सेरेमनी किया जाता है। तो इसका पैरामीटर क्या है? जब बच्चे को दांत आ जाए तो फिर ये अन्नप्राशन सेरेमनी ये संस्कार किया जाता है। उसके बाद आता है कर्णवेध संस्कार। तो कर्णवेध संस्कार जो है सिक्स्थ और सेवेंथ मंथ, छठे या सातवें महीने में उसको ये चूड़ाकरण संस्कार के साथ भी किया जा सकता है। तो उस वक्त उनके कान में जो है छिद्र, जैसे अभी ये देख रहे हैं, तो वो कान में छिद्र डाल के उसमें फिर कान में सोने की बाली चढ़ाई जाती है। तो ये है कर्णवेदन संस्कार। फिर चूड़ाकरण संस्कार, हेयर कटिंग संस्कार। तो चूड़ाकरण संस्कार ये तीसरे साल, तीसरे वर्ष में होता है। फिर उसके बाद विद्यारंभ संस्कार आता है, एंटरिंग इनटू स्कूल, जहाँ पे अक्षर से उनको परिचय दिया जाता है। तो ये पांचवें वर्ष में होता है। उसके बाद उपनयन संस्कार, जहाँ पर गायत्री की दीक्षा दी जाती है बच्चे को गुरु द्वारा, तो वो आठवें वर्ष में, मतलब जब बच्चा धारण हुआ था उस दिन से आठ वर्ष, तो तब यह जो उपन उपनयन संस्कार है ये उसका होता है। उसके बाद समवर्तन संस्कार, तो समवर्तन संस्कार यानी गुरुकुल से मतलब बारह वर्ष एक तप, जब बच्चा गुरुकुल में शिक्षा प्राप्त करता है तो उसके बाद मतलब बारह वर्षों के बाद करीब वह अठारह साल का होता है, तो उस वक्त वो जब अपने गुरुकुल को छोड़कर फिर से गृहस्थ आश्रम में आता है तो उस वक्त ये समवर्तन संस्कार होता है। और उसके बाद विवाह संस्कार, तो विवाह संस्कार में वो अपने पत्नी के साथ गृहस्थ आश्रम में वो बंध जाता है, तो ये होता है विवाह संस्कार। और जो सोलहवां संस्कार है वो है अंत्येष्टि। जब व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो उस वक्त भी ये जो संस्कार किया जाता है कि उस व्यक्ति को एक अच्छी गति प्राप्त हो, भगवान की भक्ति में वो आगे बढ़ते रहे, इसलिए ये अंत्येष्टि और श्रद्धा का कार्य जो किया जाता है, जो श्रद्धा से किया जाए वो उसको श्राद्ध कहते हैं। तो इस प्रकार से ये जो सोलह संस्कार है एक व्यक्ति के ऊपर होते हैं, बिल्कुल उसके जन्म से भी पहले और उसके मृत्यु के बाद भी। तो ऐसे ये सुंदर जो हमारी संस्कृति में ये जो विधि है संस्कारों की, इसको अपनाना जिससे हमारी भक्ति में वृद्धि हो, ये हमें देखना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्ण।